हेलो दोस्तों, आपको Shubh Labh GK Classes में स्वागत है। अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। आज है 30 जुलाई 2023, आज की इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को डिस्कस करेंगे। First question, intergovernmental panel on climate change यानी आईपीसीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? और इसका सही आंसर है जिम स्केया, यानी जिम स्केया को intergovernmental panel on climate change के नए अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A, Jim Skea. Intergovernmental panel on climate change यानी आईपीसीसी एक संयुक्त राष्ट्रों का निकाय है, वैज्ञानिक संगठन है जो जलवायु परिवर्तन, इसके प्रभाव और संभावित अनुकूल और समाधान रणनीतियों पर विश्वसनीय जानकारी देता है। जलवायु परिवर्तन पर अंतर सरकारी पैनल यानी आईपीसीसी का मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका में भारत का अगला राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है प्रभात कुमार, यानी प्रभात कुमार को दक्षिण अफ्रीका में भारत का अगला राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A, Prabhat Kumar. Next question, Bharat के तिरासीवें ग्रैंडमास्टर कौन बने हैं? और इसका सही आंसर है आदित्य सामंत, यानी भारत के तिरासीवें ग्रैंडमास्टर आदित्य सामंत बने हैं। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा D, Aditya Samant. Static GK, FIDE विश्व चैंपियनशिप 2023 के विजेता कौन है? Ding Liren. Next question, Bombay उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है देवेंद्र कुमार उपाध्याय, यानी देवेंद्र कुमार उपाध्याय को बॉम्बे उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा C, Devendra Kumar Upadhyay. Next question, Kerala उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है जितेंद्र देसाई, यानी जितेंद्र देसाई को केरल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A, Jitendra Desai. Next question, तेलंगाना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है आलोक आराधे, यानी आलोक आराधे को तेलंगाना उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा C, Alok Aradhe. Next question, Somalia में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है नामोग्या खम्फा, यानी नामोग्या खम्फा को सोमालिया में भारत के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A, Namgya Khampa. Next question, Indonesia में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है संदीप चक्रवर्ती, यानी संदीप चक्रवर्ती को इंडोनेशिया में भारत के नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा D, Sandeep Chakravarti. Next question, Macau चीन में आयोजित junior Asia cup judo championship 2023 में 48 केजी भार वर्ग में स्वर्ण पदक किसने जीता है? और इसका सही आंसर है अस्मिता दे, यानी मकाऊ चीन में आयोजित junior Asia cup judo championship 2023 में 48 केजी भार वर्ग में अस्मिता दे ने स्वर्ण पदक जीता है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A, Asmita De. Next question, South Korea में आयोजित आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप 2023 के पदक तालिका में भारत का स्थान क्या है? और इसका सही आंसर है द्वितीय, यानी साउथ कोरिया में आयोजित आईएसएसएफ यानी international shooting sport federation junior विश्व चैंपियनशिप 2023 के पदक तालिका में भारत का स्थान द्वितीय है। भारत ने कुल 17 पदक जीते हैं, जिसमें 6 स्वर्ण पदक, 3 सिल्वर पदक और 5 ब्रॉन्ज पदक। पहला स्थान पर चीन है, जिसने 12 गोल्ड, 9 सिल्वर और 7 ब्रॉन्ज के साथ टोटल 28 मेडल इसने जीता है। तीसरा नंबर पर यूक्रेन है, 5 गोल्ड है, 3 सिल्वर है और 2 ब्रॉन्ज है, टोटल 10 मेडल है। आईएसएसएफ यानी इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन का हेडक्वार्टर मुनिच जर्मनी में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्यों में एशियाई युवा जूनियर वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किया जाएगा? और इसका सही आंसर है उत्तर प्रदेश। यानी उत्तर प्रदेश में एशियाई युवा जूनियर वेटलिफ्टिंग चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किया जाएगा। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा C, Uttar Pradesh. Next question, Australia का सर्वोच्च साहित्य सम्मान माइल्स फ्रैंकलिन साहित्य पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? और इसका सही आंसर है शंकरी चंद्रन। यानी ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च साहित्य सम्मान माइल्स फ्रैंकलिन साहित्य पुरस्कार 2023 शंकरी चंदन को दिया गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A, Shankari Chandran. Next question, किस राज्यों के बाइकुला रेलवे स्टेशन को यूनेस्को का सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार मिला है? और इसका सही आंसर है महाराष्ट्र। यानी महाराष्ट्र के बाइकुला रेलवे स्टेशन को यूनेस्को का सांस्कृतिक विरासत पुरस्कार मिला है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी, महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाह पर प्रतिबंध लगाया है? और इसका सही आंसर है रूस। यानी रूस ने लिंग परिवर्तन और ट्रांसजेंडर विवाह पर प्रतिबंध लगाया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ए, रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस वरिष्ठ पत्रकार और एएनआई संस्थापक को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? और इसका सही आंसर है प्रेम प्रकाश। यानी प्रेम प्रकाश को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A, Prem Prakash. Next question, किस राज्यों की सड़क को सुधारने के लिए एशियाई विकास बैंक दो सौ पचानवे मिलियन डॉलर का ऋण देगा? और इसका सही आंसर है बिहार। यानी बिहार राज्यों की सड़कों को सुधारने के लिए एशियाई विकास बैंक दो सौ पंचानबे मिलियन डॉलर का ऋण देगा। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा B, Bihar. Next question, SBI research के अर्थशास्त्रियों के अनुसार किस साल तक भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकता है? और इसका सही आंसर है 2027।
यानी एसबीआई रिसर्च के अर्थशास्त्रियों के अनुसार 2027 तक भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन सकता है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा बी 2027। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा भारतीय शहर विश्व शहर सांस्कृतिक मंच में शामिल हुआ है? और इसका सही आंसर है बेंगलुरु। यानी बेंगलुरु विश्व शहर सांस्कृतिक मंच में शामिल हुआ है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी बेंगलुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्यों में देश का प्रथम मत्स्य पालन अटल इंक्यूबेशन सेंटर स्थापित किया गया है? और इसका सही आंसर है केरल। यानी केरल में देश का प्रथम मत्स्य पालन अटल इंक्यूबेशन सेंटर स्थापित किया गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ए केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश की पार्लियामेंट ने अपने देश में न्यायपालिका के अधिकार छीनने का बिल पास किया है? और इसका सही आंसर है इजराइल। यानी इजराइल इजरायली पार्लियामेंट ने अपने देश में न्यायपालिका के अधिकार छीनने का बिल पास किया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा बी इजराइल। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्यों को आधिकारिक तौर पर लंपी त्वचा रोग पॉजिटिव राज्यों के रूप में घोषित किया गया है? और इसका सही आंसर है नागालैंड। यानी नागालैंड को आधिकारिक तौर पर लंपी त्वचा रोग पॉजिटिव राज्य के रूप में घोषित किया गया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी नागालैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? और इसका सही आंसर है 29 जुलाई। यानी 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी 29 जुलाई।